दोस्तों मेरे बॉस ने बोला है जिस प्रोडक्ट का सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ है उस प्रोडक्ट का नेम उन्हें जानना है। तो यहाँ तो डेटा आप देख रहे हैं छोटा सा है क्योंकि मैंने आपको जस्ट एग्जांपल समझाने के लिए लिया है, लेकिन जब आप काम करेंगे तो वहाँ डेटा आपका बड़ा होगा, ठीक है। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ हमारे पास सीरियल नंबर है, यहाँ हमारा प्रोडक्ट नेम है, यहाँ हमारा 2019 में इन प्रोडक्ट की सेल क्वांटिटी दी गई है और 2020 में इन प्रोडक्ट की सेल क्वांटिटी यहाँ दी गई है, ठीक है। तो इनका मुझे ग्रोथ निकालना है। तो ये आप लोग कैसे करते हैं पहले मैं आपको ये समझाता हूँ, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। आप लोग क्या करते हो, यहाँ लिखते हो ग्रोथ, ठीक है, यहाँ लिखते हो आप लोग ग्रोथ। उसके बाद आप लोग क्या करते हो, इक्वल टू 2020 में से माइनस करते हो 2019 के सेल को, राइट, और इसको ड्रैग कर देते हो तो हमारा निकल के आ जाता है ग्रोथ, ठीक है। उसके बाद आप लोग क्या करते हो, फिल्टर अप्लाई करते हो और यहाँ सेलेक्ट करते हो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं हमारा सबसे बड़ा क्या है 1800। तो आप अपने बॉस को बता दोगे क्या कि डेस्कटॉप प्रोडक्ट है जो सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुई है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका नॉर्मल मेथड, है ना। लेकिन दोस्तों हम यहाँ बात करें अरे फॉर्मूले के पावर के बारे में, कितना पावरफुल फॉर्मूला है ये array function, जिसे एक्टिवेट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट इंटर का सहारा लेना पड़ता है। इस वीडियो को देख लेने के बाद, इस फंक्शन को अच्छे से जान लेने के बाद आप वाकई में जान जाने वाले हो कि array function कितना पावरफुल है। इतना कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली है। तो आइए वीडियो को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों हमारे पास एक फॉर्मूला होता है क्या, मैक्स इक्वल टू, अगर हम मैक्स यहाँ लगाते हैं, अगर हम इसे सेलेक्ट करते हैं इस पूरे वैल्यू को और ब्रैकेट बंद करके इंटर मारते हैं तो इस डेटा रेंज में जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो हमारे सामने आ गई, राइट। इतना हो गया। अब हम करेंगे क्या, ध्यान से देखिएगा, ये हमने किया माइनस, अगर हम देते हैं इस वैल्यू को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, और ब्रैकेट बंद और नॉर्मल इंटर प्रेस करते हैं तो अभी हमारे पास आता है वैल्यू एरर, ठीक है। लेकिन हम जैसे ही इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर प्रेस करते हैं तो देखिए तुरंत हमारे पास आ गया क्या, 1800, यानी जो प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ है वो आ गया 1800, ठीक है। ये जो हमने कैलकुलेट मैनुअली करके किया था ये हमारा देखिए array function का यूज करके हमारे पास क्विकली आ गया। इसने क्या किया, इसमें से इसको माइनस किया, मैं आपको इंटरनल दिखाता हूँ, ये देखिए इसको सिलेक्ट किया मैंने, एफ नाइन प्रेस किया तो देखिए इसने 400 आया, यहाँ से यहाँ इसने माइनस कर दिया 400 आया। इस फिर इसने क्या किया, 1800 से 2200 को माइनस किया तो माइनस फोर हंड्रेड आया। फिर इसने क्या किया, यहाँ से इसको माइनस किया तो देखिए 400 आया। फिर इसने देखिए 2700 में 1200 माइनस किया तो देखिए कितना आया, 1500 आया। तो इस तरह इसने सारे को माइनस किया। उसके बाद क्या हुआ, max formula क्या किया, इसमें सबसे जो बड़ी वैल्यू है उसको लेकर आपके सामने आ गया। जैसे हमने कंट्रोल शिफ्ट इंटर प्रेस किया तो देखिए हमारा आ गया 1800। अब हमें क्या जानना है, नेम जानना है, तो हम यहाँ इंडेक्स फॉर्मूले का यूज करेंगे, इक्वल टू इंडेक्स, ठीक है। अरे हम सेलेक्ट कर लेंगे पूरा, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे अरे को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। रो नंबर में हम क्या लिखेंगे, मैच फॉर्मूले का यूज करेंगे। अब लुकअप वैल्यू में हम क्या दे देंगे, ये 1800 वाली दे देंगे। ये कैसे बनाएंगे, हम यहाँ लिखेंगे max formula का यूज कर लेंगे, सेम फॉर्मूला यहाँ भी यूज कर लेंगे और इसको सेलेक्ट किया, माइनस इसको सिलेक्ट कर दिया, ठीक है, और ब्रैकेट बंद। तो इसके अंदर लुकअप वैल्यू हमारा क्या आ गया, 1800, ठीक है। तो, तो लुकअप अरे की भी प्लानिंग हमें इसी के अकॉर्डिंगली करनी होगी, है ना, जिससे हमारी वो वैल्यू फाइंड करे कि 1800 कहाँ है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए हमने इसको सिलेक्ट किया माइनस इसको सिलेक्ट कर दिया। तो अभी होगा क्या, जो रिजल्ट इसके अंदर आ रहा था, जो मैंने आपको पहले दिखाया था माइनस करके जो रिजल्ट आ रहा था, वही सेम रिजल्ट इसके भी अंदर आएगा, ठीक है। तो यहाँ हमारा लुकअप वैल्यू क्या हो जाएगा, 1800। तो यहाँ ये देख लेगा 1800 कहाँ है लुकअप वैल्यू, और उस रो की पोजीशन हमारा match formula बता देगा। चलिए हम आपको आगे समझा देंगे। अब हम क्या देंगे, कॉमा जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए, कॉमा कॉलम नंबर, तो हमारे दूसरे कॉलम पे प्रोडक्ट नेम है क्योंकि हमें प्रोडक्ट नेम जानना है, टू ब्रैकेट बंद कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंटर। तो देखिए हमारा आ गया क्या, डेस्कटॉप आ गया, है ना। तो आप समझ गए होंगे कि अरे कितना पावरफुल फॉर्मूला है। तो ये कैसे हुआ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ जो हमारा रिजल्ट क्या है 1800, जो मैंने आपको पहले बता दिया। अब इसके अंदर क्या हुआ, ये देखिए, ये मैंने सेलेक्ट किया, एफ नाइन प्रेस किया, ये देखिए इसने इस वैल्यू से इस वैल्यू को माइनस किया तो ये रिजल्ट आया। तो इसी टाइप से सारा रिजल्ट आता गया, one two three four five six and seven. तो इसके अंदर हमारा क्या आ गया, रो नंबर सेवन आ गया, है ना, क्योंकि यहाँ हमारा लुकअप वैल्यू क्या हुआ था 1800। अभी आपको और डीपली समझाता हूँ। अभी देखिए मैंने मैक्स फॉर्मूले को सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट करने के बाद हमने एफ नाइन प्रेस किया, तो ये देखिए हमारा क्या आ गया, लुकअप वैल्यू 1800, ठीक है। अब मैंने इसको सेलेक्ट किया और एफ नाइन प्रेस किया तो 1800 जो लुकअप वैल्यू है इसके अंदर फाइंड करेगा, देखेगा कहाँ है, तो पहले नंबर, दूसरे नंबर, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठवें, सातवें नंबर पे हमारा 1800 है, ठीक है। इतना हुआ। अब मैं आपको और डीपली समझाता हूँ। अब मैं इस पूरे मैच फॉर्मूले को मैंने सेलेक्ट किया यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ हमारा जो आया पोजीशन देखिए क्या आया, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ आप देखिए हमारा आ गया सेवन रो नंबर आ गया और दूसरा कॉलम आ गया, ठीक है। तो सेवन दूसरा कॉलम हमारा क्या हो गया, पहला एंड दूसरा कॉलम ये हो गया। और सेवन रो नंबर यहाँ से होगा क्योंकि अरे हमने यहाँ से सेलेक्ट किया था। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, तो डेस्कटॉप। तो यहाँ देखिए हमारा आ गया डेस्कटॉप। तो आशा है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।